Hello everyone, welcome to PhysicalEducation GURU। तो आज जेकेपीएससी की तरफ से एडवर्टाइजमेंट निकली है। जम्मू एंड कश्मीर यूटी के स्टूडेंट्स के लिए खुशखबरी है। तो अब ये फॉर्म लग रहे हैं फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर के हायर एजुकेशन में, ठीक है, कॉलेज लेवल पे फॉर्म लगेंगे ये। तो सबसे पहले तो देखो यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि जो एप्लीकेंट हुआ domiciled in the union territory of Jammu and Kashmir, ठीक है। ये बच्चे बड़ा बाद में पूछते हैं कि बाहर वाली स्टेट वाले फॉर्म लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते। तो यहाँ पे स्पेशली लिखा है कि जो डोमिसाइल्ड हैं, यूनियन टेरिटरी में रहते हैं, वही इस फॉर्म को भर सकते हैं। फर्स्ट चीज़ क्लियर हो गई, ठीक है। तो जो क्वालिफिकेशन है वो इन्होंने बोला है, हमने नीचे जो दी हुई है, ठीक है, पूरी एक्सप्लेनेशन दी है क्वालिफिकेशंस की। In term of J and K gazetted college level services, तो ये गैजेटेड पोस्ट है, ठीक है, कॉलेज लेवल पे। तो अब हम नीचे देखते हैं कि कब ये फॉर्म लगने स्टार्ट हो रहे हैं। तो application form together with instruction for filling up the application form will be applicable at the website of the commission from 3 March, ठीक है। 3 मार्च से एप्लीकेशन लगना स्टार्ट हो जाएंगे, एप्लीकेशन फॉर्म लगना स्टार्ट हो जाएंगे। Candidates are advise to go through the instruction. तो जब आप फॉर्म फिल करोगे तो आपको पूरी इंस्ट्रक्शन जो उन्होंने दी हुई हैं उसको अच्छे से रीड आउट करना है, एलिजिबिलिटी चेक करनी है before filling the online application form, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो लास्ट डेट कब है फॉर्म फिल करने की, 31 मार्च को, ठीक है। 31 मार्च को, 3 मार्च से स्टार्ट हो रहे हैं और 31 मार्च को लास्ट डेट है इसकी फॉर्म फिल करने की। तो जो एडिट ऑप्शन है वो भी आपको मिल जाएगा 1 से लेके 1 अप्रैल से 3 अप्रैल तक, ठीक है। 2-3 दिन आपको इसके मिल जाएंगे उसको एडिट करने के। और candidates are not required to submit hard copy, तो सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, कोई हार्ड कॉपी आपको कहीं पे सबमिट करवाने की ज़रूरत नहीं है। अब इन्होंने बोला है कि कैंडिडेट्स जो है वो पहले ही अपना फॉर्म भर लें, लास्ट डेट का वेट ना करें, ठीक है। Before the closing date last date का वेट ना करें, क्योंकि लास्ट डेट में काफ़ी वेबसाइट में ट्रैफिक हो जाता है, कभी फ़ी नहीं पे हो पाती है, कभी फॉर्म फिल नहीं हो पाता है। तो इन्होंने बोला है लास्ट डे का वेट ना करें, आप पहले ही फॉर्म फिल कर लें, ठीक है। तो अब देखो, अब पोस्ट की टोटल जो वैकेंसीज हैं वो कितनी है, टोटल वैकेंसी है 53, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की 5 है, पीएसपी की 2 है, ठीक है। तो ये सारी आप देख लो, एससी की कितनी है, एसटी की कितनी है, ये आप देख सकते हो। तो जनरल वालों की 27 है, ठीक है। तो ये हमारी वैकेंसीज भी हो गई। तो अब हम इसकी क्वालिफिकेशन देख लेते हैं कि इसकी क्या क्वालिफिकेशन है फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर की, ठीक है। सबसे पहले मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास विद एटलीस्ट 55% मार्क्स, ठीक है। तो 55% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, जिसके एमपीएड में 55% मार्क्स से कम है तो वो ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकता है, ठीक है। या आपके पास एमपीएड होनी चाहिए या फिर मास्टर डिग्री होनी चाहिए स्पोर्ट्स साइंस में, ठीक है।
तो नेक्स्ट देखेंगे हम has represented university college at inter university collegiate competition. अब देखो जो इंटर यूनिवर्सिटीज़ कंपटीशन होती है उसमें पार्टिसिपेशन होनी चाहिए या फिर स्टेट में होनी चाहिए या फिर नेशनल में होनी चाहिए, ठीक है। और NET सेट इसमें कंपलसरी बोला, the candidate must have cleared NET SET, ठीक है। NET सेट जो है वो कंपलसरी होना चाहिए, अगर NET सेट नहीं है तो वो भी इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट देखो, passed the physical fitness test. Physical fitness test जो है वो पास होना चाहिए, ठीक है। और नॉर्म्स क्या क्या हैं उसके, जो ये 12 मिनट रन वॉक टेस्ट जो है वो होगा अप टू थर्टी ईयर, जो थर्टी ईयर्स की एज वाले हैं उनका एटीन हंड्रेड मीटर की रनिंग होगी, फोर्टी ईयर्स तक वालों की फिफ्टीन हंड्रेड मीटर तक रनिंग होगी, और जो फोर्टी फाइव ईयर्स तक एज है जिनकी, उनकी ट्वेल्व हंड्रेड मीटर रनिंग होगी, ठीक है। वैसे ही वुमेंस के नॉर्म्स भी दिए गए हैं, ठीक है। वुमेंस का एट मिनट रन वॉक है और यहाँ पर बताया है कि कौन सी एज ग्रुप वाले कितना कितना मीटर जो है वो रनिंग उनकी होगी, ठीक है। तो पहले शायद वो रनिंग करवा दें रिटर्न से पहले। Provided that a candidate who is required to undertake the physical fitness test, जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट जिसको देना है उसको मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वो भी उसका होना चाहिए, ठीक है, कि वो मेडिकल फिट है या नहीं है, मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वो कंपलसरी है। The candidates who are or have been awarded a PhD degree in accordance with the UGC standards and procedure for the aware of PhD degree regulations 2009 shall be exempted from the recruitment of the minimum eligibility condition of NET SET. देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे लिखा है कि अगर किसी का NET सेट नहीं है, ठीक है, बट उसकी पीएचडी है तो वो भी ये फॉर्म अप्लाई कर सकता है, ठीक है। बाकी बच्चों के लिए क्या है, मिनिमम क्वालिफिकेशन NET है, NET होना चाहिए तो ही वो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, बट जिन बच्चों ने पीएचडी की है उनके लिए ये कंपलसरी नहीं है, ठीक है, उनके लिए कंपलसरी नहीं है। वो अगर उनका NET सेट नहीं है बट पीएचडी की है तो वो बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो एज लिमिट क्या है, जो जनरल वाले बच्चे हैं उनकी एज लिमिट है फोर्टी तक, ठीक है, और ये एस सी एस टी वाले हैं इनकी फोर्टी थ्री, जो इन सर्विस हैं उनकी फोर्टी, ठीक है। तो ये एज लिमिट जो है वो बताई है। नोट है one time age relaxation, age relaxation दी जा रही है किसको, is granted to those over aged candidates who had earlier applied for this post. आप सभी को पता है कि ये पोस्ट पहले निकली थी, उसके बाद विड्रा हुई थी, अब फिर से निकली है। तो जिन्होंने पहले अप्लाई किया था बट इस टाइम उनकी एज लिमिट एक्सटेंड कर गई है, ज़्यादा हो गई है, तो वो भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट देखो क्या है, रिजर्वेशन कैटेगरी। तो ये इन्होंने बताया कि रिजर्वेशन वाले जो है वो अपनी कैटेगरी सर्टिफिकेट जो है वो उनका सही होना चाहिए, कोई फ्रॉडलेंट सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए, जेन्युइन होना चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ें यहाँ लिखी हैं। फिर डोमिसाइल के लिए लिखा है कि डोमिसाइल होना चाहिए बच्चों का। देन फ़ी कितनी है, जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं उनकी थाउजेंड फ़ी है और जो रिजर्व्ड कैटेगरी वाले हैं उनकी फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो जो पीएचसी कैंडिडेट हैं उनकी नील है। तो ये फ़ी के बारे में आ गया। और ये जो पूरा इन्होंने नोट दिया है, ये दिया है कि कौन से ऑप्शन हो सकते हैं जिससे हम आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो रिजेक्ट कर देंगे। तो ये कुछ इन्होंने इंस्ट्रक्शंस दी है। Then documents to be uploaded, अब डॉक्यूमेंट्स आपने कौन कौन से अपलोड करने हैं फॉर्म में, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है वो मैंडेटरी हैं। तो date of birth certificate, secondary school या फिर मैट्रिक सर्टिफिकेट जो होता है आपका, डिप्लोमा जिसको बोलते हैं, टेंथ का डिप्लोमा, ट्वेल्थ का डिप्लोमा, वो आपको अपलोड करना है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट अपलोड करना है, ग्रेजुएशन की डिग्री अपलोड करनी है और पीजी डिग्री, ठीक है, जो एमपीएड वाली डिग्री है आपकी वो आपको अपलोड करनी है। उसके बाद नेट सेट का जो सर्टिफिकेट है वो भी आपको अपलोड करना है। वन ऑफ द थ्री, एक ही आपको अपलोड करना है, ठीक है। तो जो डॉक्यूमेंट्स हैं, अब मैंडेटरी इफ़ क्लेमिंग बेनिफिट, अगर आपको कोई बेनिफिट मिल रहा है किसी सर्टिफिकेट से, वो आपको वो भी मैंडेटरी है आपको लगाना। कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको वो भी अपलोड करनी है, लगानी है, और इन सर्विस सर्टिफिकेट जो होगा वो भी लगाना है। अब वेटेज कैसे दी जाएगी वो इन्होंने लिखा है। अब वेटेज देखो, यहाँ एम फिल की वेटेज है, पीएचडी की है, जे जे आर एफ की है, सभी की वेटेज है। ये हम नीचे देखेंगे, इन्होंने बाइफ्रिगेट किया है। तो scheme of selection criteria, selection कैसे होगी, the selection will be made in term of rule 45, ठीक है, वगैरह वगैरह। तो अभी हम देखते हैं आगे, criteria for the post of physical training instructor, और इसी को असिस्टेंट डायरेक्टर भी बोलते हैं, ठीक है, physical assistant director of physical education and sports, ये भी इसको बोलते हैं। अब देखो, अब फिजिकल फिटनेस टेस्ट, ठीक है, अब देखो मैंने आपको बोला शायद पहले फिजिकल फिटनेस टेस्ट ही पहले होगा, तो यहाँ पे भी ये लिखा है फिजिकल फिटनेस टेस्ट नॉर्म्स। अब इन्होंने बताया है क्या क्या नॉर्म्स हैं, ठीक है। Subject to the provisions of these rule all candidates are required to undertake physical fitness test shall be required to produce a medical certificate. Medical certificate और फिटनेस टेस्ट आपका होना चाहिए, ठीक है, मेडिकली फिट होना चाहिए। On production of such certificate mentioned at ये require to undertake the physical fitness test, physical fitness test जो है वो ज़रूरी है। तो ये मैंने आपको बताया कि टेस्ट में क्या क्या होगा, ट्वेल्व मिनट्स रन या फिर वॉक टेस्ट होगा, कौन सी एज के लिए कितना कितना होगा वो भी यहाँ पे लिखा है, ठीक है। वुमेंस के लिए क्या होगा वो भी लिखा है, हमने पहले भी कर लिया है। अब देखो आगे असेसमेंट है पॉइंट्स के, कि पॉइंट्स कितने कितने दिए जाएंगे। जो सेट है, सेट और लेट के पॉइंट्स वन है, नेट के पॉइंट्स टू है, जे आर एफ के थ्री पॉइंट्स हैं, एम फिल पी एच डी, ये सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि किसके कितने कितने हो, होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है स्पेशल एट्रीब्यूट्स। अब जो रिसर्च पब्लिकेशंस हैं उसके कितने पॉइंट्स होंगे, मैक्सिमम टू पॉइंट्स होंगे, ठीक है। नेशनल जो अवार्ड्स है, नेशनल अवार्ड का कितना टू पॉइंट्स होंगे, स्टेट इंस्टीट्यूशन अगर किसी का एमपीएड में गोल्ड मेडल है उसको एक पॉइंट्स मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो एक्सपीरियंस, जिसका एक्सपीरियंस होगा उसको भी टू पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। हाईएस्ट जो है वो टू पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो ये भी बाइफ्रिगेट किया है कि अगर आपने सिक्स मंथ्स का एक्सपीरियंस है तो पॉइंट फाइव मिलेंगे, कुछ इस तरीके से। तो हाईएस्ट जो है टू इयर्स के वो हैं टू पॉइंट्स, ठीक है। नेक्स्ट तो ये आ गया कोचिंग कैंप, अगर कहीं पे नेशनल लेवल पे आपने लगाया है तो वो भी आपको एक पॉइंट मिलेगा। नेक्स्ट डिस्टिंक्शन इन स्पोर्ट्स अगर आई होगी तो इसका पॉइंट्स है, इंटरव्यू के टेन पॉइंट्स हैं, ठीक है, इंटरव्यू के टेन पॉइंट्स हैं। तो नेक्स्ट फाइव पॉइंट, और इंटरव्यू के जो टेन पॉइंट्स हैं उसको भी बाइफ्रिगेट किया है। फाइव पॉइंट्स जो हैं वो आपके रहेंगे communication skill test, personality check के लिए, और फाइव पॉइंट्स जो हैं वो आपके रहेंगे लेक्चर के लिए, जो भी आप डिमॉन्स्ट्रेशन दोगे उसके पॉइंट्स रहेंगे, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट आ जाता है guidelines given below shall be followed while assessing candidate special attribute. जो कैंडिडेट्स है उसके जो स्पेशल एट्रीब्यूट्स पर्सनैलिटी चेक करनी है तो उसके लिए ये असेसमेंट रहेगी। इन्होंने ये दिया है कि किस किस बेसिस पे वो असेस आपको कर सकते हैं, तो ये आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ये सारी उन्होंने लिखा है, डिटेल में लिखा है कि किस किस चीज़ के लिए कैसे कैसे करेंगे। ये देखो, in the interview the candidates will be asked questions on matters of general interest and matter related to post, post के रिलेटेड और जनरल भी आपसे पूछे जाएंगे questions which the candidate is being interviewed, ठीक है। The object of the interview is to assess the personal suitability of the candidate for a career in public service. तो आपको पर्सनैलिटी तो उनको चेक करनी पड़ेगी अगर आप एक जॉब के लिए जा रहे हो। The interview test is intended to जज the mental calibre of the candidates. तो ये तो आपको पता ही है, मेंटल मेंटल कैलिबर देखते हैं वो बच्चों का कि कैसा है, ज़्यादा नर्वस तो नहीं है या फिर उसको गुस्सा जल्दी तो नहीं आ रहा है, कभी कभी वो क्वेश्चन ऐसे पुट करते हैं, ठीक है। In broad terms this is really an assessment of not only the intellectual, सिर्फ इंटेलेक्चुअल नहीं है बट आल्सो सोशल एट्रीब्यूट्स, उसके इंटेलिजेंस एट्रीब्यूट्स, करंट अफेयर, जो भी सारी चीज़ें होंगी वो। Some of the qualities to be judged are mental alertness, critical power, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है उन्होंने जज करनी है। uh, कब करनी है? इंटरव्यू के टाइम, ठीक है। पहले रिटर्न क्लियर कर लो <laughs> फिर इंटरव्यू की तैयारी भी करना। Then written examination and short listing of candidate, जो रिटन एग्जामिनेशन होगा उसके बारे में बताया है कि अब देखो रिटन एग्जामिनेशन में नेगेटिव मार्किंग भी होगी, ठीक है, रॉन्ग क्वेश्चन के लिए नेगेटिव मार्किंग भी होगी। देन उसके बाद जो लिस्ट निकलेगी वो वन रेशो थ्री के बेसिस पे निकलेगी, ठीक है। जितनी पोस्ट हैं, एक पोस्ट में तीन वन रेशो थ्री थ्री जो स्टूडेंट्स है वो सिलेक्ट किए जाएंगे, ठीक है। फिर इंटरव्यू के बाद उनकी जो मेरिट लिस्ट है वो बनती है। तो नेक्स्ट है provided that the candidates who have secured marks equal to those secured by the last candidate shall also be called for interview। मतलब अगर लास्ट में जो बच्चे आ रहे हैं उन दोनों बच्चों के नंबर सेम है तो बाकी उन जिनके सेम नंबर हैं उनको भी इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। Next, provided further that in a situation when a reserved category candidate secure merit equal to or above the cut off merit
In open category such reserved category candidate shall be called for oral test in their respective category. तो ये पॉइंट है कि
अगर किसी की कैटेगरी है, ठीक है, तो उसका अगर मेरिट जो है वो ओपन कैटेगरी के बराबर आ रहा है, उससे ऊपर आ रहा है, तो उसको जब इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा तो वो उसको अपनी कैटेगरी के हिसाब से ही बुलाया जाएगा, अपनी कैटेगरी के अंडर ही बुलाया जाएगा, ओपन कैटेगरी में कंसाइडर नहीं किया जाएगा उसको, ठीक है। बट जब फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी इंटरव्यू के बाद वाली, उसमें जो कैटेगरी वाले हैं वो जनरल में आ सकते हैं, ठीक है, उसकी उसमें नॉर्मल ही होगा जैसे आगे पेपर्स में होता है। अब देखो और लिखा है कि क्रेडिट जो दिया जाएगा वो कब दिया जाएगा, ठीक है, will not be taken into consideration for short listing. अब देखो इन्होंने बोला है क्या होगा ना, जो आपके रिसर्च के या फिर गोल्ड मेडल के जो भी पॉइंट आपके ऐड होने हैं वो आपके इंटरव्यू के बाद जो लिस्ट आनी है उसमें ऐड होंगे, ठीक है, वो पहले नहीं होंगे। पहले आपका रिटर्न वगैरह होगा और जो इंटरव्यू है वो होगा, उसके बाद लास्ट में जाके वो पॉइंट्स ऐड होंगे, ठीक है। फिर फाइनल लिस्ट में जो जैसा मेरिट बनेगा उस हिसाब से जो है वो सिलेक्शन हो जाएगी। syllabus जो है रिटन एग्जामिनेशन का 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, और थ्री आवर्स का पेपर होगा, 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। और इन्होंने बोला है जो syllabus है वो हम सेपरेटली नोटिफाई कर देंगे, ठीक है। उसके बाद necessary instructions regarding filling up of, अब यहाँ पे ये सारी जो इंस्ट्रक्शन है वो इन्होंने बताया है कि आपको फॉर्म ऑनलाइन कैसे फिल करना है, तो इसकी तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगी कि कैसे कैसे आपको ये फॉर्म फिल करना है। ये सारी उसी की है कि क्या क्या इंस्ट्रक्शंस हैं, कैसे कैसे हमने करना है, कैसे सबमिट करना है, ठीक है, उसको सबमिट करना है, ये सारा आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। उसके बाद है कि आपको ये हमने पहले भी देखा, एडिट करने के लिए टाइम दिया जाएगा आपको वन से लेके थ्री अप्रैल तक, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बोला है कि हमें एक्शन लिया जाएगा, जो कैंडिडेट्स जो हैं वो मिसकंडक्ट करेंगे या फिर फॉर्म अच्छे से नहीं भरेंगे तो उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा, ठीक है। तो ये थी आ, सारी नोटिफिकेशन जो कि मैंने आपको डिटेल में बताई है। तो अब इसकी देखो, इसका जब syllabus आएगा तो वो भी आपके साथ डिस्कस कर देंगे। तो अब इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अब रूटीन में रेगुलर बेसिस पे इसमें वीडियोस आएंगी, ठीक है, इसी इसी एडवर्टाइजमेंट के रिलेटेड हम वीडियोस डालते रहेंगे, पूरी तैयारी करवाएंगे आपको। तो आप इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो और टेलीग्राम चैनल है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें एमसीक्यूज़ वगैरह आते रहेंगे, काफ़ी सारी नोटिफिकेशन तो जो है वो टाइम टू टाइम आती रहेंगी, तो वो आप ज्वाइन कर लो। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.